हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं निशा निक वर्ल्ड में आपका स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में फ्रेंड्स मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आई हूँ, जो है hashtag के बारे में। Hashtag का प्रॉपर यूज़ करना बहुत ज़रूरी है वीडियोस को Viral करने में। अगर आपके hashtag प्रॉपर हैं, आपका सिलेक्शन सही है, तो आपकी वीडियो बहुत जल्दी सर्च में आ सकती है और उसको Viral होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह से आप hashtag यूज़ कर सकते हैं, आप मैक्सिमम कितने hashtag यूज़ करने हैं, आप hashtag को टाइटल में यूज़ करोगे या डिस्क्रिप्शन में यूज़ करोगे, और hashtag की इम्पोर्टेंस क्या है, hashtag को कैसे सर्च करते हैं, ये सारी डिटेल आज की वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो पे जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा, और अगर इस वीडियो का कंटेंट आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर किए बगैर मत जाइएगा। तो फ्रेंड्स, अभी हम अपनी वीडियो पे चलते हैं और देखते हैं कि hashtag को कैसे यूज़ करना है, कहाँ यूज़ करना है और कितने hashtag यूज़ करने हैं, ये सारी queries सॉल्व करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं वीडियो पर।
फ्रेंड्स, यूट्यूब की नई गाइडलाइन और अनाउंसमेंट के थ्रू आप जो हमारे hashtag हैं वो सर्च में बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करने लगे हैं। अगर हमारे hashtag प्रॉपर हैं तो वो हमारे व्यूअर्स को वीडियो और हमारे चैनल को सर्च करने में बहुत हेल्प करते हैं। तो hashtag की इम्पोर्टेंस और उसको कहाँ कैसे सेट करना है, कितने hashtag होने चाहिए, इसके लिए मैं आपको अपने चैनल पे फ्रेंड्स ये मेरी वीडियो है कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक कैसे ऐड करें, तो मैं आपको इसमें दिखा रही हूँ कि कैसे मैंने हैशटैग्स को इसमें यूज़ किया है। जैसे आप टाइटल में देखेंगे कि how to get copyright free music for YouTube videos, मैंने इसमें दो ही टाइटल यूज़ किए हैं। Hashtag आप अपने टाइटल में भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें आप अपने एक या दो hashtag ही यूज़ करें। जो hashtag मेनली यूज़ हमें करने होते हैं वो करने होते हैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ फ्रेंड्स आप देखेंगे मैंने अपनी वीडियो में एट हैशटैग्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, जिनमें आप देखेंगे जो पहला hashtag है copyright free music for YouTube videos, copyright free songs, copyright free music, copyright free music for video और कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक 2021। इस तरह के hashtag जब भी व्यूअर उनको देखने के लिए यूट्यूब सर्च में डालता है तो हमारी वीडियो के ऊपर आने के या ट्रेंड होने के चांस मैक्सिमम होते हैं। फ्रेंड्स, जब भी आप hashtag डालें सात या आठ hashtag ज़रूर डालें। मैक्सिमम हैशटैग्स हम 15 डाल सकते हैं, अगर उससे ज़्यादा hashtag हम लोग डालते हैं तो वो यूट्यूब की गाइडलाइन के ख़िलाफ़ हो जाता है, वो इलीगल एक्टिविटी हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये hashtag आप अपने वीडियो में यूज़ करेंगे तो ये वीडियो को ट्रेंड होने में और Viral होने में बहुत हेल्पफुल है। अब बात आती है कि hashtag जो ट्रेंडिंग में है हम उनको सर्च कैसे करें। तो फ्रेंड्स, उनको सर्च करने के लिए यूट्यूब पे ही हमें ये ऑप्शन मिलता है, वो मैं अभी आपको दिखाती हूँ।
तो फ्रेंड्स, जब आप यूट्यूब पे जाएंगे तो आपका जो भी वीडियो का टाइटल है उसको आप hashtag डाल के सर्च कीजिए। जैसे मेरा टाइटल है कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक, तो मैं यहाँ पे कॉपीराइट फ्री लिख रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे कौन-कौन से hashtag आ गए हैं। Copyright free, copyright free music, copyright free music for YouTube videos, copyright free sound effects, इस तरह के बहुत सारे hashtag आप यहाँ पे देखेंगे। उनमें से जो भी hashtag आपको अपनी वीडियो के लिए सही लगता है, यहाँ से आप उसको कॉपी करके अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हैं। अगर हम थोड़ा सा और इसमें आगे लिखें, कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक अगर मैं लिख रही हूँ तो अभी तीन hashtag एकदम से सामने आ रहे हैं। तो इसका मतलब है ये hashtag अभी सर्च में है, लोग इनको डाल के इससे रिलेटेड वीडियोस की सर्च कर रहे हैं। तो देखा फ्रेंड्स, ये बहुत इजी है और ये बहुत ही हेल्पफुल है अपनी वीडियोस को ट्रेंड में लाने के लिए, Viral करने के लिए। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा।
तो देखा फ्रेंड्स आपने hashtag कितना इंपॉर्टेंट है और hashtag को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। आई होप मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ आप मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें और चैनल का कंटेंट अगर आपको अच्छा लगा है तो Like एंड शेयर ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स जल्दी ही मैं लेके आऊँगी अपनी अगली वीडियो और आपकी किसी भी प्रकार की क्वेरी है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करती हूँ जल्दी से जल्दी आपकी क्वेरीज का आंसर देने की। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नई वीडियो में नए कंटेंट्स के साथ। नमस्कार।